Guys welcome to my channel Kabir's garden. Friends आज हम बात करेंगे celosia cristata plant के बारे में। ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, हम इसे अपने घर के डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये साल भर हमारे घर में बना रहता है और हम इसे Cock's-comb plant के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसके जो flower है ये दिखने में एकदम मुर्गे के बाल के जैसे होते हैं, इसलिए हम इसे Cock's-comb plant कहते हैं। और ये ज़्यादातर एशिया और अफ्रीका में पाया जाता है। इस प्लांट की जो हाइट है वो इसकी वैरायटी पे डिपेंड करती है। इसकी जो कुछ वैरायटी है उसकी हाइट तो तीन फीट तक चली जाती है, लेकिन इसकी कुछ वैरायटी छोटी रहती है। अब हम इसकी मिट्टी की बात करें तो मैंने इसे गार्डन सॉइल में ग्रो किया हुआ है। हम चाहे तो इसे किसी भी मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, बस हम इसे हार्ड मिट्टी में ग्रो नहीं करेंगे, टाइट मिट्टी में ग्रो नहीं करेंगे। हम इसे नमी वाली या सूखी दोनों में ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं, उसमें ये दोनों में ही अच्छे से ग्रो होता रहता है। फ्रेंड्स, वैसे तो हम इस प्लांट को सेमी शेड एरिया में ग्रो कर सकते हैं, लेकिन बस हमें इसे दिन में पाँच से छः घंटे की धूप में रखना चाहिए। और अब सर्दियाँ चल रही है, इसलिए हम इसे डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे, उससे ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो होएगा। और अब इसकी पानी की बात करें तो गर्मियों में हम इस पर तीन दिन में एक बार पानी देंगे और सर्दियों में एक हफ्ते में एक बार पानी देंगे। फ्रेंड्स, जब भी हम इस प्लांट को इसके सीड से ग्रो करते हैं तभी उसी वक्त हम इसकी मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट डाल देंगे, वो हम इसके फर्टिलाइज़र के रूप में देंगे। और जब भी इसके flower खिल जाते हैं तब हम इसमें N P K three one two K का यूज़ करेंगे, उससे जो इस प्लांट के flower है वो बहुत ही अच्छे से आएंगे। फ्रेंड्स, इसका जो flower है इसकी एक ख़ास बात ये है कि जब भी ये सूख जाता है तो इसका कलर बना ही रहता है, वो कलर इसका बहुत ही ब्राइट होता है, बहुत ही चमकदार होता है। और ये जो प्लांट है ये किसी भी तरह के टॉक्सिन को रिलीज़ नहीं करता है, इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही सेफ़ है, ये हानिकारक नहीं है। फ्रेंड्स, जब भी हम इस प्लांट को ग्रो करते हैं तो हमें कुछ सावधानियां रखनी चाहिए। इसे पॉट के बीच में ग्रो करना चाहिए, उससे ये बहुत ही अच्छे से फैलता है। दूसरा, हमें हर एक प्लांट को छः छः इंची की दूरी पर लगाना चाहिए। तीसरा, हमें इसे अच्छे से पाँच से छः घंटे की डायरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए। चौथा फ्रेंड्स, जब भी हम इसमें एन पी के देते हैं तो वो हमें इसमें ना ही ज़्यादा देना चाहिए और ना ही कम। और पांचवा फ्रेंड्स, हमें इसकी मिट्टी में नमी बना कर रखनी चाहिए। फ्रेंड्स, अब मैं आपको इस प्लांट के कुछ बेनिफिट बताता हूँ। जैसे कि जब भी हमारे लूज़ मोशन हो जाते हैं तो सुधार लाने के लिए इस flower का यूज़ किया जाता है। और जब भी हमारे फुंसी या फोड़े हो जाते हैं तो इसकी लीव्स काम में आती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.